ये गाड़ी के बारे में किसने सुना है? खूब चर्चा में है ना ये गाड़ी, एकदम लेटेस्ट केस स्टडी है, लेटेस्ट। सबसे पहले मैं क्लास की शुरुआत कर रहा हूं एक इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल सिनेरियो से, केस से। इसके बेसिस पे इसको बताते हुए आपको समझाऊंगा कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्या है और स्ट्रेटजी क्या है। एक बार अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, एक बार अगर कहते हैं ना कि मतलब एक बार अगर पेपर से मोहब्बत हो गई, एक बार स्ट्रैटेजी वर्ड समझ में आ गया, तो फिर तुम्हें यह समझ में आ जाएगा कि स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट है क्या और how it is different from management और business studies, how it is different from actually. तो बोलो भाई, इस गाड़ी के बारे में कितने लोग जानते हो? गूगल कर लो फटाफट मेरे सामने, नहीं तो मैं गूगल पे ले चलूंगा। देखो दो कारें हैं, बहुत ध्यान से सुनना, दो कार्स हैं। एक है urban cruiser Hyryder Toyota की, एकदम
Am I just a nine to five guy? Or the one who wants to feel the high? Do I like to turn it up? Or do I like to turn it down? What do I want most? To be in the spotlight? Or the calming moonlight? To zoom in or zoom out? To stay in control? Or set myself free? I want the best of both worlds, like electric and petrol. I'm a hybrid just like you, and it's high time we met. Introducing the Toyota Urban Cruiser Hyryder, the self-charging hybrid electric S U V.
एकदम लेटेस्ट अभी लॉन्च हुई है, मार्केट में नहीं आई है, अभी आई नहीं है। यही तो बात है ना इंस्टीट्यूट के दिमाग में। तो जो एक बात और ध्यान रखना, अभी बात कर रहा हूं आप लोगों से, इंस्टीट्यूट का जो क्वेश्चन सेटर होता है, कोई भी क्वेश्चन सेटर तुम्हें भी बना दो मुझे भी बना दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। उस बंदे के दिमाग में पता है सबसे पहली बात क्या आती है? लेटेस्ट इंडस्ट्री में क्या चल रहा है। बोलो यस और नो, क्या लगता है आपको? आपको बोलो क्वेश्चन सेट करो तो आप क्या करोगे? सिलेबस सामने रखोगे और देखोगे कि इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, क्योंकि मैं प्रोफेशनल्स के लिए क्वेश्चन सेट कर रहा हूं ना। तो जो लेटेस्ट चल रहा होता है इंस्टीट्यूट की फोकस उसी लेटेस्ट पे होती है, और जब लेटेस्ट पे होती है तो वो उसको लेटेस्ट चीजों को स्टडी करता है, इंडस्ट्री में चल क्या रहा है, और जो चल रहा है उस पर वो क्वेश्चन सेट करता है। And that's why I am talking about this. ये लेटेस्ट है। और एक ना ग्रैंड विटारा सुजुकी
A new breed of S U Vs. Introducing Grand Vitara. Bookings open.
Suzuki की गाड़ी आ रही है। दो गाड़ियां मार्केट में दबा के आ रही हैं और सुना है हमने, स्टडी किया हमने, इसलिए केस इसके सामने लेके आया हूं आपके सामने। मेरा ऐसा मानना है कि S U V, mini S U V segment के अंदर ये दोनों गाड़ियां बहुत जबरदस्त धमाल मचाने वाली हैं। ऐसा स्ट्रेटेजिकली इनके स्ट्रेटेजिस्ट का, इन कंपनियों के टॉप मैनेजमेंट का मानना है। क्या इन दोनों कंपनियों के टॉप मैनेजमेंट का मानना है? किसका मानना है जरा सारे लोग बोलिए, एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। ये दोनों गाड़ियां मार्केट में बिल्कुल भौकाल मचाने वाली हैं, बिल्कुल पूरे मार्केट की, पूरे क्रेटा की, सेल्टॉस की, एमजी हेक्टर की, एमजी एस्टर की, सबकी लगाने वाली है। ऐसा इन कंपनियों के टॉप मैनेजमेंट का मानना है। मतलब वो ये मानते हैं कि इन गाड़ियों का लॉन्च होना स्ट्रेटेजिक है, स्ट्रैटेजी है इसके पीछे। यस और नो, सारे लोग बताइए जरा सा, सोच के सोचो सोचो। दिल में इश्क को दे जगह है मेरे दोस्त, इल्म से शायरी नहीं आती, मोहब्बत से एकदम प्यार से पढ़ने का ये पेपर बहुत हेल्प करता है, ये paper throughout the life. Yes sir. अब हाई राइडर और ग्रैंड विटारा के बारे में एक और छोटी सी बात आपको मैं बताना चाहता हूं। ये दोनों ना सेम गाड़ी है, सेम, सब कुछ सेम, सब कुछ सेम। दो अलग कंपनियां इसको बेचेंगी, कौन ज्यादा बेचेगा यार, किसके पास मार्केट शेयर ज्यादा होगा, किसकी मार्केट पोजीशन बेहतर होगी। अब ये भी बात है, बिल्कुल डिट्टो सेम गाड़ी है, एक ही टेक्नोलॉजी है, एक ही सब कुछ है, स्पेसिफिकेशन सेम है, थोड़े थोड़े डिफरेंस है, ब्रांड अलग अलग है। बात समझ में आई क्या? एक टोयोटा है और एक सुजुकी है, बस इतने का डिफरेंस है। बाकी ये गाड़ी दोनों कंपनियों ने मिलके बनाई है। क्या बात है, मतलब आप ये कहना चाहते हो सर ये कार कोलेबोरेशन में बनी है, in collaboration with Suzuki, in collaboration with Hyryder means Toyota has created this car. देखो एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं, आज दुनिया कंपटीशन का नहीं कोलेबोरेशन का है। क्या बोला जमी क्या बात? आज दुनिया कंपटीशन की नहीं कोलेबोरेशन की है। पहले कोलेबोरेशन एंड then competition, दोनों चलता है। अब ध्यान से सुनो, टोयोटा की एक गाड़ी आती है कैमरी, सुना है कैमरी, बड़ी चालीस पैंतालीस पचास लाख की गाड़ी है, बहुत तगड़ी गाड़ी है, मैंने अभी टेस्ट ड्राइव लिया तीन दिन पहले। ध्यान से सुनना, उस गाड़ी में एक टेक्नोलॉजी है, उस टेक्नोलॉजी को बोलते हैं हाइब्रिड टेक्नोलॉजी। क्या टेक्नोलॉजी है, ध्यान से सुनना। अब देखो दूसरी बात लेके आ गया, तुम बोलोगे सर अभी तो गाड़ी की बात करते अभी टेक्नोलॉजी पे आप आ गए। यस, एक टेक्नोलॉजी है, हाइब्रिड टेक्नोलॉजी बोलते हैं इसको, जिसमें बैटरी एंड इंजन मिल करके पावर देते हैं गाड़ी को। और इस टेक्नोलॉजी का फायदा क्या है, ना ये प्योर इलेक्ट्रिक है, ना ही ये प्योर पेट्रोल पे चलती है। पेट्रोल भी लगेगा, अस्सी परसेंट पेट्रोल लगेगा, और बीस परसेंट इलेक्ट्रिसिटी का, इसलिए इसको हाइब्रिड बोला। दोनों के मिलने से ये गाड़ी चलेगी। कमाल की गाड़ी है कैमरी का, और उसका वीडियो भी बनाया था, वो दिखाऊंगा आपको आज के सेशन में अभी बात करते हुए कि वो कैसे गाड़ी परफॉर्म करती है, गाड़ी वर्क कैसे करती है, वो कार वर्क कैसे करती है, जिसकी वजह से एटी ट्वेंटी के रेशियो पे काम करती है। और फ्यूल इकोनॉमी कितनी है पता है आपको? अभी तक इंडिया में कोई भी ऐसी कार नहीं है एस यू वी सेगमेंट में जो अट्ठाईस टू तीस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देती हो। अब ध्यान से सुनो, बात कार की नहीं हो रही है, मैं कार कार की एडवर्टीजमेंट का की क्लास नहीं चला रहा हूं, मैं स्ट्रेटजी की क्लास में आपको स्ट्रेटजी समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये दोनों कंपनियों ने सबसे पहले क्या किया, कोलैबोरेशन, क्योंकि सुजुकी को पता था कि टोयोटा के पास ऑलरेडी कैमरी नाम की एक गाड़ी है जो पिछले आठ साल से इंडियन मार्केट में है और हाइब्रिड टेक्नोलॉजी पे काम कर रही है। इतनी बड़ी गाड़ी, बड़ा सा जहाज है जो कि उन्नीस किलोमीटर पर आवर की माइलेज देता है, पर किलोमीटर पर लीटर की माइलेज देता है, उन्नीस किलोमीटर पर लीटर की माइलेज देता है। इतनी बड़ी गाड़ी है, बड़ा सेगमेंट में है, सेडान है, लग्जरी है, और उसके बावजूद भी उन्नीस किलोमीटर की माइलेज देता है। क्या किया सुजुकी ने, टोयोटा के साथ इस हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के लिए कोलेबोरेशन किया। तय हुआ कि हम एक मिनी एस यू वी बनाएंगे, क्रेटा, सेल्टॉस, इन सब की मोनोपोली खत्म करेंगे, माइलेज भी हमारी सुपरलेटिव होगी अट्ठाईस टू तीस, लोगों को भरोसा ही नहीं होगा कि ऐसा कुछ हो भी सकता है। मतलब कस्टमर को वो फील देंगे कि दाम में हो कम और काम में हो दम। बोलो भाई यस और नो। कस्टमर को ये कोलेबोरेशन किस लिए हुआ है, ये कोलेबोरेशन क्या स्ट्रैटेजी है? बोलिए भाई, क्या ये कोलेबोरेशन अपने आप में एक स्ट्रैटेजी है? कोलेबोरेशन क्या अपने आप में एक स्ट्रैटेजी है? यस सर, ये स्ट्रैटेजी है। मीनिंग नहीं पूछूंगा स्ट्रैटेजी की, अभी समझो कि ये स्ट्रैटेजी है। इसके लिए एक टॉपिक पढ़ेंगे हम, स्ट्रैटेजिक अलायंस बोलते हैं, इसी चैप्टर में, इसी सिलेबस में पढ़ेंगे। स्ट्रेटेजिक अलायंस, अलायंस करना, पार्टनरशिप करना, जे वी करना, कोलेबोरेशन करना, कंसोर्टियम बनाना, करात्सु बनाना, बहुत तरह से कार्टेल बनाना, ये सब हम market share, market position, profit, profitability को बढ़ाने के लिए करते हैं। ये सब करते हैं। इस कंपनी ने भी किया, स्ट्रेटजी का इस्तेमाल किया। और ये डिसीजन किसने लिया होगा? मैनेजर ने, कार बनाने वाले एग्जीक्यूटिव ने, मैकेनिक ने, इंजीनियर ने? नहीं सर, उन दोनों कंपनियों के टॉप मैनेजमेंट ने लिया होगा। तो बात समझ में आई क्या? Strategy is a subject matter of top management. Yes और नो? थोड़ा रिस्पॉन्ड करना, जिंदा हो तो जिंदा नजर आना जरूरी है, बाकी सब गैर जरूरी है। रिस्पॉन्ड करते रहना, सीखते रहोगे। सारे सेंटर से भी जवाब आने चाहिए। सेंटर्स का पैनल मेरे को प्लीज राइट हैंड साइड पे दे दीजिए, मैं देखना चाहता हूँ कितने बच्चे वहां से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। अलग अलग सेंटर से सारे जवाब आने चाहिए मेरे पास। यस, thank you. ठीक है, ओके। अब ध्यान से सुनो, ये सब बातें हो गई, लेकिन यार इन सब के बावजूद एक जबरदस्त गाड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी की मार्केट में लॉन्च होगी, हो गई है। मैंने भी एक बुक करी है, मैंने ये वाली बुक करी है। अब तुम पूछोगे सर, सवाल है आपका सवाल और जेन्युइन है कि सर आपने सुजुकी क्यों नहीं ट्राई किया, आपने हाई राइडर क्यों लिया?
और मैंने गाड़ी बुक करी है इसीलिए मैं केस पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं है। ये केस मैंने पढ़ा, केस तैयार किया, इसको स्टडी किया, उसके बाद मेरे को लगा कि ये कमाल की गाड़ी आ रही है, स्ट्रैटेजी कहती है ऐसी गाड़ी बाय करो, तो बाय किया। समझ में आई सबको ये बात? इसलिए नहीं कि मैंने बाय किया तो ये वो हो गया, मैं अपना व्यू पॉइंट नहीं इंपोज कर रहा हूं, मैं मार्केट का व्यू पॉइंट आपसे डिस्कस कर रहा हूं। मार्केट ने परचेज किया। ध्यान से सुनो, इस गाड़ी के स्पेसिफिकेशन पे चलते हैं। ये है ये कार, इसके स्पेसिफिकेशन पे चलते हैं, ब्रीफली चल रहा हूं। पेट्रोल है, hundred thirty six point eight N M का टॉर्क जनरेट करता है, forty four hundred R P M, मतलब उतनी स्पीड से इसका रिवॉल्व करेगा, ठीक है। इसके रेंज है बहुत सारे, साढ़े नौ लाख से ये गाड़ी शुरू होती है, बेस इसका प्राइस साढ़े नौ लाख है। अब आप समझ ही सकते हो कि इकोनॉमिकल भी है, एस यू वी सेगमेंट के हिसाब से चौदह पंद्रह लाख से ही गाड़ियाँ शुरू होती हैं, बारह तेरह लाख से शुरू होती है, लेकिन इन्होंने दस लाख से नीचे की प्राइस से शुरू किया है। हाइब्रिड वर्जन इसका साढ़े तेरह तेरह पे शुरू होगा, thirteen and thirteen and half पे। ध्यान से सुनना, डिस्प्लेसमेंट वगैरह ठीक है। फोर्टीन सिक्सटी टू का मतलब डेढ़ लीटर का इंजन है, वन पॉइंट फाइव लीटर का इंजन है, पेट्रोल इंजन है विद इलेक्ट्रिक बैकअप। कुछ और बातें, बाकी सब बातें फाइव फाइव स्पीड है, फोर्टी फोर्टी फाइव का फ्यूल टैंक है, फोर्टी फाइव लीटर्स का। कुछ एक दो पॉइंट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखना इस गाड़ी की लेंथ क्या है आपके, रुको ना थोड़ा सा डिफरेंस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस गाड़ी की लेंथ है forty three point forty three hundred sixty five M M, right. रुक जाओ, यही एक दूसरी गाड़ी है हमारी विटारा। विटारा अब एज ए कस्टमर मैं आपको बता रहा हूं, मैंने क्या क्या चीजें ऐसी देखी जिसकी वजह से मैंने विटारा को छोड़ करके, जबकि सेम टेक्नोलॉजी है, एक ही दोनों कंपनियों ने मिलके बनाया है, सिर्फ बॉडी अपना अपना बनाया है, अंदर का सारा मामला सारा पार्ट एक ही है, बस ऊपर का मामला थोड़ा सा अलग दोनों कंपनियों ने अपने स्टाइल से डेवलप किया है। सुजुकी ने सुजुकी स्टाइल से और टोयोटा ने टोयोटा स्टाइल से। टोयोटा की गाड़ियां फॉर्च्यूनर, इनोवा बहुत पॉपुलर है, सब बच्चों को पता होगी। ध्यान से सुनना, केस स्टडी पढ़ा रहा हूं, ऐसे ही पढ़ते हैं केस स्टडी, ठीक है। एकदम practical data, facts, figure and reality के साथ पढ़ते हैं, समझ में आती है बात। लगभग देखो ये दोनों गाड़ियों में one thirty six point eight N M ये भी प्रोड्यूस करता है। क्या डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है। फाइव स्पीड वही है, फोर्टी फाइव का फ्यूल टैंक, रियर सस्पेंशन, ये वो सब एक जैसा। देखना इसकी लेंथ क्या है, इसकी लेंथ क्या है, forty three forty three forty five, ठीक है, M M, four thousand three hundred forty five M M. इसकी क्या है, four thousand three hundred sixty five M M, twenty M M ज्यादा है ना इसकी लेंथ। आ गई ना बात औकात की। अरे जो गाड़ी इनोवा बनाती है, फॉर्च्यूनर बनाती है, क्रूजर बनाती है, जो गाड़ी अपना कैमरी बनाती है, उस गाड़ी में कुछ तो खास बात होगी ना।
उस कंपनी में कुछ तो खास बात होगी ना, उस कंपनी का ब्रांड, उसको अपने ब्रांड की भी तो सोचनी है ना। इसका मतलब कस्टमर के दिमाग में कोई भी प्रोडक्ट जब भी वो लेता है, उसके फीचर, उसकी क्वालिटी, उसकी ड्यूरेबिलिटी, उसकी अवेलेबिलिटी, उसकी सर्विस, उसकी आफ्टर सेल सर्विस, नहीं, उसका ब्रांड, उसकी मार्केटिंग, उसकी एडवर्टीजमेंट इंपैक्ट करती है। बोलो यस और नो। उसके बेसिस पे कस्टमर कौन सा प्रोडक्ट खरीदना है या कौन सा प्रोडक्ट नहीं खरीदना है डिसाइड करता है। मतलब जब भी हम कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं प्रोडक्ट खरीदते हैं उसके पीछे हमारा दिमाग लगता है, ये दिमाग सोचता है, ये दिमाग जजमेंट करता है और तब डिसाइड करता है दोनों दो की सेम है बट फिर भी कोई ना कोई तो डिफरेंस है, कोई ना कोई प्लस माइनस तो है। मैं ये सब देखूंगा और देखने के बाद प्रोडक्ट खरीदूंगा। खरीदना अलग बात होती है, प्रोडक्ट के बारे में जजमेंट करना अलग बात होती है। जो जजमेंट है इंसानी कस्टमर के दिमाग का, कंज्यूमर के ब्रेन का जो थॉट प्रोसेस है किसी प्रोडक्ट एंड सर्विस के मामले में, उसकी जो उसके बारे में जजमेंट है, अजम्पशन है, जो यूटिलिटी वो ऑब्जर्व करता है, उसे हम वैल्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक नया टर्म दे रहा हूं आपको, वैल्यू बोलते हैं। ये दोनों गाड़ियां, ठीक है, ग्रैंड विटारा के बारे में हमने सारी बात करी। ग्रैंड विटारा अब देख लो भाई, दो हज़ार बाईस का मॉडल है, मल्टीपल फीचर्स है, interior, exterior, dimension, fuel efficiency सब ठीक है एक जैसा, सस्पेंशन ठीक है, engine, transmission, metal, metal mix कितना है अड़तालीस परसेंट। अब ध्यान से सुनना, एक और डिफरेंशिएटिंग पॉइंट बताता हूं। या इसने ना, मारुति ने क्या बोला, विटारा ने क्या बोला कि हम आपको टू ईयर का मेंटेनेंस देते हैं, eight year battery maintenance, battery warranty देते हैं, ठीक है, और टू इयर्स का मेंटेनेंस देते हैं हम आपको फ्री, ठीक है, और up to forty thousand kilometre, यही ऑफर किया ना उसने। तो मतलब क्या है, विटारा ने जो हमें वैल्यू डिलीवर करी, वैल्यू ऑफर करी, वो ये है, ठीक है। विटारा ने, ग्रैंड विटारा ने जो हमें वैल्यू ऑफर करी वो आपकी आंखों के सामने, नोट करने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ग्रैंड विटारा ने इस वैल्यू को क्रिएट करने के लिए, ये रही वैल्यू, इस वैल्यू को क्रिएट करने के लिए कुछ पैसा लगाया होगा, इसकी कोई, इसको क्रिएट करने के लिए, ऐसी कार बनाने के लिए उसकी कोई कॉस्ट इनकर करी होगी। यस सर, कोई भी प्रोडक्ट एंड सर्विस बनाते हैं उसकी एक कॉस्ट होती है। से फॉर एग्जाम्पल, सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे, ग्रैंड विटारा को इस प्रोडक्ट को बनाने में नाइन लाख रुपए लगते हैं। किस लिए लगते हैं? नाइन लाख रुपए लगा के ग्रैंड विटारा क्या कर रहा है, प्राइस सेट कर रहा है या वैल्यू क्रिएट कर रहा है? जरा बताइए। Cost is incurred to create value, cost is incurred to create value, yes और नो? कितने लोग अग्री करते हैं? एकदम टेक्निकली पढ़ा रहा हूं आपको, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की वो आत्मा बताने की कोशिश कर रहा हूं, जो सोल, जो अगर आपने समझा तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट समझा मेरे मित्रों। वो जो आप समझते हो ना जिस तरह से स्ट्रेटजी, वो नहीं है, वो वो सब कहानियां हैं, उससे स्ट्रेटजी नहीं समझी जाती। स्ट्रेटजी एकदम इंडस्ट्री को डिस्कस करके समझी जाती है, and that's what you are going to get here.
यस सर, ये बाईस का मॉडल, ये इतने सारे फीचर, डायमेंशन, मेटल मिक्स, दो ईयर वारंटी, आठ ईयर मेंटेनेंस, बाकी सर्विस, आफ्टर सेल सर्विस और बाकी चीजों को जोड़ करके टोटल नाइन लाख रुपए का पैसा लगा करके हमने ये ग्रैंड विटारा गाड़ी क्रिएट करी। मतलब सर जब मार्केट में जाएगी ना ये गाड़ी तो कस्टमर की जजमेंट जो कि इसके बारे में नाइनटीन लाख के बारे में, मतलब वैल्यू क्रिएट किया। तो यहां पे छोटा सा नोट लिख लो, cost is incurred to create value. ये पिलर आप धीरे से बना लेना अपने नोटबुक के ऊपर, वैसे मैं शेयर भी कर दूंगा इसका पीडीएफ, फिर भी आप बना लेना और बात करते रहना ऐसी। ये पिलर आपके मॉड्यूल में है, आपके सिलेबस में है, मैं वहां पहुंच चुका हूं। आज जो कुछ भी पढ़ाऊंगा आपके स्टडी मैट से ही पढ़ा रहा हूं, बट आज के पे आज के सेशन का वेटेज होगा at least ten marks in the examination. So बहुत ध्यान से सेशन सुनना। पहले दो सेशन में मैं पूरा बेस बनाऊंगा तगड़ा वाला, दो की मैं chapter number one and two को कवर कर रहा हूंगा, बट धीरे धीरे आपको मैं प्रोग्रेस कराऊंगा। शुरू की क्लासेस स्लो होंगी और धीरे धीरे अपन फास्ट होते जाएंगे। अभी पेजेस आप मॉड्यूल के नहीं गिन, गिनना शुरू करोगे, वो आप दो तीन दिन के बाद शुरू करोगे। पहले पूरा सब्जेक्ट पहले दिल में बिठा लो, समझना शुरू करो, कॉन्सेप्ट बिल्ड करना शुरू करो और फिर एनालिसिस समझेंगे, खूब अच्छा समझ में आएगा, नहीं तो फंस जाएंगे बीच में जाके। यस, अब मुद्दे पे आते हैं। Cost is incurred to create value, value create करी। अब ग्रैंड विटारा का प्राइस लॉन्च होगा। ग्रैंड विटारा क्या कहेगी कि मैं ये गाड़ी तुम्हें सत्रह लाख की परसेप्शन है तुम्हारी, तुम्हारी जजमेंट कहती है, मैं एज ए कंज्यूमर गया, मैंने कहा वाह क्या गाड़ी है, वाह क्या माइलेज है यार, ये एस यू वी सत्रह अठारह लाख मार्केट में जो और गाड़ियां हैं उसके हिसाब से सत्रह अठारह लाख का तो बनता है यार, तीस किलोमीटर की माइलेज देगी, अब क्या जान लोगे इसकी। अच्छा, और जैसे ही वो अपनी प्राइस डिस्क्लोज करता है ना, बोला सर फोर्टीन लाख, मैं कहता हूं वाह सत्रह लाख में कहां सोच रहा था, मुझे तो फोर्टीन लाख में ऑफर हो रही है। मैंने बार्गेन वार्गेन किया चौदह लाख, दिल खुश हुआ ना, मेरे तीन लाख रुपए बच गए ना, बोलना मेरे तीन लाख रुपए बच गए ना, तीन लाख रुपए बच गए ना। मैं सत्रह लाख की सोच रहा था, मेरी वैल्यू की जजमेंट क्या थी, मेरी वर्थ मैंने क्या मानी थी सत्रह लाख, मिला कितने पे, चौदह लाख पे, तीन लाख। पैसे का ना जाना तो आना ही होता है, पैसे का ना जाना तो आना ही होता है, तो पैसे का ना जाना तो आना ही होता है। इसे हम बोलते हैं कस्टमर मार्जिन। कस्टमर ने पैसे नहीं दिए, वैल्यू वर्थ और प्राइस के बीच में जो डिफरेंट है यही इसकी सेविंग है। जब कस्टमर को यहां सेविंग फील होती है ना, सत्रह लाख की गाड़ी चौदह लाख में कहता खरीद लेते भाई, हम्म खरीद लेते हैं। इसके बेसिस पे कंपनी का बढ़ता है मार्केट शेयर। बात समझ लेना, आगे बात करेंगे। और जब मार्केट शेयर बढ़ता है तो मार्केट पोजीशन भी बढ़ती है। बोलो यस और नो। हम तीन नंबर पे थे, हम दो नंबर पे आ जाएंगे, हम दो नंबर पे थे, हम एक नंबर। कस्टमर खुश तो हमारा मार्केट शेयर अपने आप बढ़ेगा, मार्केट शेयर बढ़ेगा तो मार्केट में पोजीशन भी, रैंकिंग भी इंप्रूव होएगी। यही खेल है स्ट्रेटजी का। अब ध्यान से सुनना। बट बट इस पूरे खेल में जो सबसे पहला फैक्टर था वो क्या था, ये, और दूसरा फैक्टर क्या था, वैल्यू, और तीसरा फैक्टर क्या था, प्राइस नहीं था।
काफी बच्चे बोलेंगे सर प्राइस एक फैक्टर था, प्राइस को देख के वो खुश हो गया। ना, कस्टमर प्राइस को देख के कभी खुश नहीं होता। प्राइस तो उसको पे करना है, उसके पॉकेट से जाना, हमेशा दुखी होकर पे करता है। कस्टमर ने खुश हुआ, कस्टमर खुश हुआ इस सेविंग को देख करके। कस्टमर मार्जिन जितना ज्यादा मिलेगा, वैल्यू और प्राइस के बीच का गैप जितना ज्यादा होगा, कस्टमर का दिल उतना अच्छा होगा। तरीका क्या है इसका, आर्ट क्या है, स्ट्रेटजी क्या कहती है कि वैल्यू को बढ़ाओ और कॉस्ट को घटाओ। अगर तुमने कॉस्ट को रिड्यूस किया और वैल्यू को बढ़ाया, तुम्हारा काम हो जाएगा। प्राइस प्राइस तो मार्केट कंपटीशन, मार्केटिंग फोर्सेस वो तय करते हैं। मार्केट में कंपटीशन को देख के हम प्राइस तय करते हैं, इस पे हमारा कंट्रोल बहुत कम है। कितने लोग अग्री करते हैं? स्ट्रेटजी क्या कहती है, क्या मानते हो इस बात को कि price are prices are set by the market forces, but the value and cost can be controlled by us. So let's work on the value and cost, rest let the market determine. We are going to be the winner in any case, in any case. अब ध्यान से सुनो, कंपनी का मार्जिन भी होगा। कंपनी ने कहा कि कस्टमर तेरे को तीन लाख कमवाया, पांच लाख मैंने भी कमाया। अब ध्यान से सुनो, अब मारुति इस पे कितना कमाएगा? पांच लाख। क्यों? क्योंकि इसने नौ लाख रुपए लगाए, चौदह का बेचा है, पांच कमाएगा। अब ध्यान से सुनना, ये भी शायद इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये फाइव लाख और ये थ्री लाख कहां से आए? ध्यान से सुनना, ये आए यहां से। ध्यान से सुनना जो अब कहने जा रहा हूं, कोई डाउट हो तो पूछना। मैंने क्रिएट करी वैल्यू, इसके लिए इनकर किया कॉस्ट, तो value minus cost is equal to profitability. Profitability समझ में आ गई? कुछ लोग इसे बड़ा प्रॉफिट बोल देते हैं बोलचाल की लैंग्वेज में, गलत है, नहीं बोलना आप, आप बोलना प्रॉफिटेबिलिटी, प्रॉफिट नहीं। There is a difference between profit and profitability, do you agree? बोलो यस और नो। क्या आप एग्री करते हो प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी के बीच में डिफरेंस है? कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा हूं, स्ट्रैटेजी यहीं पे है। यस सर, प्रॉफिट का मतलब होता है सिर्फ फर्म का मार्जिन जो प्राइस माइनस कॉस्ट होता है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी वैल्यू माइनस कॉस्ट होती है। अगर हम वैल्यू को घटाते हैं, वैल्यू को बढ़ाते हैं और कॉस्ट को घटाते हैं, तो बट ऑब्वियस है कि हमारी ये प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती चली जाएगी। आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है इस केस के अंदर? Seventeen minus nine is equal to eight lakh. Eight lakh की प्रॉफिटेबिलिटी थी, आपने इसमें से क्या किया? तीन लाख कस्टमर को दे दिया और पांच लाख अपनी कंपनी के लिए बचा लिया। मतलब एक्सटर्नल इंटरनल दोनों कस्टमर को सेटिस्फाई करने की कोशिश की। बोलो यस और नो। कंज्यूमर को, कस्टमर को तीन लाख का प्रॉफिट दिया, वो हैप्पी, अपने लिए पांच लाख बचा लिया, खुद भी हैप्पी, दोनों के लिए वैल्यू, दोनों के लिए आपने कुछ ना कुछ क्रिएट कर दिया। कहां से बंटवारा हुआ? ये बंटवारा ही हुआ हमारे प्रॉफिटेबिलिटी से। तो प्रॉफिटेबिलिटी इंपॉर्टेंट है या प्रॉफिट इंपॉर्टेंट है? बोलो।
स्ट्रेटजी क्या कहती है? प्रॉफिटेबिलिटी इंपॉर्टेंट है कि प्रॉफिट इंपॉर्टेंट है? सारे बच्चे बताएंगे, सारे सेंटर बताएंगे। विन विन सिचुएशन कैसे क्रिएट हुई? क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी थी। हमारा टारगेट क्या होना चाहिए? प्रॉफिटेबिलिटी को बड़ा होना, प्रॉफिट को नहीं। ऐसे लग रहा है अकाउंट्स और एफ एम की क्लास चल रही है, कोई बात नहीं, स्ट्रैटेजी वहीं से पैदा होती है। हर हर एक सब्जेक्ट तुम ca inter और फाइनल में पढ़ोगे, उसके पीछे स्ट्रैटेजी लगती है जब इंडस्ट्री में जाते हो, उसका इंप्लीमेंटेशन। तो मैं आपको उसका इंप्लीमेंटेशन सिखा रहा हूं, इसलिए आपको कभी कभी इल्यूजन होगा कि सर पता नहीं स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट पढ़ा रहे हैं या फाइनेंस पढ़ा रहे हैं या कॉस्टिंग पढ़ा रहे हैं, चाहते क्या है हमसे। तो थोड़ा दिल को तसल्ली देना, जो भी पढ़ा रहे हैं आपके सिलेबस से ही पढ़ा रहे हैं। वेट करना, कंक्लूजन ड्रॉ होते होते सब पता चल जाएगा क्या कर रहे थे। तो प्रॉफिटेबिलिटी। अब एक बार फिर से दिल पे हाथ रख के बताओ कि चौथी सबसे इंपॉर्टेंट बात इस पिलर में क्या है? कस्टमर फर्म मार्जिन या प्रॉफिटेबिलिटी? Sir profitability. तो चार इंपॉर्टेंट बातें हो गई, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी बड़ी होगी तो कंपनी को भी पैसा आएगा और कस्टमर का भी सेविंग होगा। चार इंपॉर्टेंट बातें हो गई इस पिलर के अंदर, कॉस्ट, वैल्यू, ध्यान से सुनना, cost, value, profitability and then customer margin. इसी के बेसिस पे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, इसी के बेसिस पे Grand Vitara Brezza win win situation में पहुंचेगा, सक्सेसफुल होगा, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज गेन करेगा, अदरवाइज नहीं, अदरवाइज नहीं। ये तो ग्रैंड विटारा की सिचुएशन है, इसने तो अपने हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनाई और सब कुछ इन प्लेस कर दिया, क्लियर। लेकिन क्या होता है, अब तैयारी तुम तुम ही थोड़े हो यार निशांत, जो तुम अकेले तैयारी कर रहे हो एग्जाम के लिए, ऐसा थोड़ा ही है। तुम्हारे जैसे तो लाखों बच्चे तैयारी कर रहे हैं, तुमने भी अपनी पूरी ताकत झोंकी हुई है, तुम भी खूब सारा कॉस्ट इनकर कर रहे हो, तुम भी बहुत सारा टाइम लगा रहे हो, वैल्यू क्रिएट कर रहे हो, तुम भी अपनी प्रॉफिटेबिलिटी बैंड को बहुत बड़ा बना रहे हो, तुम भी कस्टमर मार्जिन दे रहे हो, फर्म के लिए प्रॉफिट कमा रहे हो, प्राइस कॉम्पिटिटिव सेट कर रहे हो, तुम तो अपना बेस्ट कर रहे हो, तुम तो अपनी स्ट्रेटजी लगा रहे हो, लेकिन बाकियों ने हाथ पे हाथ धर के कोई सो थोड़ी रहे तकिया नीचे डाल के, ऐसा नहीं है, बाकी लोग भी काम कर रहे हैं, कंपटीशन तो फेस करना पड़ेगा भाई। Businesses are born to compete. क्या बोला मैंने? बिजनेस वही है जो बोर्न हुआ है, पैदा हुआ है कंपीट करने के लिए। जो कंपीट नहीं करता वो बिजनेस नहीं है। Businesses are born to compete. तो भाई ऐसा है, ग्रैंड विटारा की कोई मोनोपोली थोड़ा ही है, कोई चच्चा ने थोड़ा ही बोला है कि ये मार्केट में इस सेगमेंट में सिर्फ तेरा कार आएगा और किसी का नहीं आएगा, और भी आएंगे। नजर बदले नजारे बदले, देखो भाई हाई राइडर भी आ गया, उसने बोला कोई बात नहीं, कोलेबोरेशन से बनाया, लेकिन मार्केट में तो हम दोनों उतरेंगे ना, और मार्केट में तो अपने अपने ब्रांड के साथ और अपने अपने स्पेसिफिकेशन के साथ उतर सकते हैं। इंजन कॉमन है ना, बाकी चीजें ग्राउंड क्लियरेंस से लेकर के बाकी चीजें तो हम दोनों की अलग अलग होंगी, अपनी अपनी प्रेजेंस होगी, जिसमें जितना है दम बेच लो भाई। तो मना किसने किया है, बेच लो। आ गए भाई हाई राइडर वाले भैया। अब हाई राइडर वाले भैया बोले ऐसा है विटारा, तूने तो अपना डांस दिखा दिया, तुझे जितना दम था तूने दिखा दिया, अब मैं दिखाता हूं, अब देख काउंट कर एक एक करके, मेरा भी, मेरे फीचर भी देख। मैं टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का मॉडल दूंगा, आप ये देखो अपनी वैल्यू बता रहा है, और इस वैल्यू को क्रिएट करने के लिए हाई राइडर ने भी कॉस्ट इनकर किया होगा मित्रों, बोलिए यस और नो।
किया होगा कि नहीं किया होगा? यस सर किया होगा। इसने बोला सर ऐसा है दो हज़ार बाईस का मॉडल लॉन्च कर देते हैं। भाई जवाब देते रहेंगे, आप बोलते रहोगे मैं बहुत अच्छा पढ़ाऊंगा, आप बोलना बंद हो जाओगे मेरी भी एनर्जी कम हो जाती है। ठीक है, ये स्पेसिफिक बैच है सिर्फ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का है, कुछ सेलेक्टिव बच्चे कुछ सेलेक्टिव सेंटर कर रहे हैं। मेरी सबसे रिक्वेस्ट है आप मेरी मेरी हिम्मत बढ़ाना, क्योंकि अगर आप हिम्मत नहीं बढ़ाओगे, आप अगर बहुत ही डल जवाब दोगे तो मज़ा नहीं आएगा यार। फिर तो लाइव क्लास टीचर को ना एनर्जी चाहिए होती है, एनर्जी बच्चे देते हैं। और मेरे पास बहुत कुछ है, मेरे खजाने में इतना ज़्यादा है, मेरा पिटारा बहुत है बड़ा है, क्योंकि मैं दिन भर रिसर्च करता हूँ और एक बैच लेता हूँ सिर्फ। मैं दिन भर टीचिंग नहीं करता हूँ, मेरे बारे में जितने बच्चे जानते हैं, मैं ऐसा नहीं होता कि दिन भर क्लासेस में ही, हाँ एक क्लास खत्म हुई दूसरी चालू, दूसरा शुरू हुआ तीसरी चालू। अपने को नोट ऐसे नहीं छापना, अपने को ऊपर वाला दे देता है नोट जितने चाहिए, लेकिन ईमानदारी से देता है। तो इसलिए ना खूब दिल लगा के उधर से सपोर्ट करना। देखो मैं तुम्हें स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का मास्टर बनाता हूं, और याद रखना ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है, strategic management and system E I S पे बहुत अच्छी कमांड होनी चाहिए। अगर जितनी अच्छी कमांड होगी आप उतना जबरदस्त इंडस्ट्री में जा करके पैसे छापोगे। सही बात बोल रहा हूँ, नोट छापोगे, नोट, पैसे गिन नहीं पाओगे तुम, क्योंकि अभी ज्यादातर सीए जो बन रहे हैं आज की डेट में वो इन दोनों एरियाज में बहुत वीक है, और इंडस्ट्री को सबसे पहले ये चाहिए, उसके बाद आपके बाकी स्किल्स चाहिए। पाइपलाइन पहले तैयार करता है ना कोई भी, तो प्लीज जस्ट मोमेंटम बनाए रखना, उत्साह बढ़ा। वो होता है ना जब ऑडियंस ताली बजाती है, उधर से थोड़ा हूटिंग करती है, तो प्लेयर भी छक्का मारता है, छक्के पे छक्का मारता है, और बॉलर भी बहुत तेज बॉल निकालता है। वही हालत हमारी होती है। Yes, thank you. अब आ जाओ। तो सर ये हाई राइडर कहता है, ये नया केस है एकदम अभी ताजा ताजा बनाया है, इसीलिए आपको थोड़ा सा एफर्ट डाल के पढ़ा रहा हूं। कहता है मैं भी मल्टीपल फीचर दूंगा, मेरे interior exterior dimension fuel efficiency suspension सब टोयोटा टाइप होगा। किसके टाइप होगा? मारुति टाइप नहीं होगा, अपना टोयोटा टाइप होगा। देखा ना इनोवा में, कैमरी में, हाँ फॉर्च्यूनर में मजे लिए थे ना, कैसे मच मच चलते हो। हाँ सर बहुत मच मच, बहुत मजा आता है उन गाड़ियों में। हाई राइडर में भी आएगा, मजे लो, हमारी कंपनी की बात ही अलग है। बोले अच्छा, तो यहाँ वैल्यू प्लस में डिलीवर कर रहा है, प्लस में डिलीवर कर रहा है उसकी तुलना में। ध्यान से सुनना, विटारा की तुलना में, ग्रैंड विटारा के कंपैरिजन में टोयोटा कह रहा है हम ज्यादा वैल्यू क्रिएट कर रहे हैं क्योंकि हमारा एसयूवी सेगमेंट में मास्टरी है। हम बाप है, बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है, इंजन की कोलेबोरेशन है, इंजन भी हमने दिया है उनको भाई को, वो तो कोलेबोरेशन था मार्केट शेयर बढ़ाने के लिए, उसके लिए उन्होंने रॉयल्टी दी है, बाकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर एग्रीमेंट साइन किया, उसके भी मोटे पैसे लिए हैं। अरे हम टोयोटा है, जापान की नंबर वन कंपनी है, दुनिया की one of the best company है, है ना। हम ऐसे नहीं है, हमने नाइनटीन सिक्सटी टू में जस्ट इन टाइम मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दिया था जब दुनिया सोच भी नहीं रही थी। हमने सिक्स सिग्मा तब लगाया था जब लोगों ने सोचा भी नहीं था। बात समझ में आ रही है क्या? अरे हम टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पे उस जमाने में काम करते थे जब लोग सोचते भी नहीं थे। We are the best, we are the best in automobile, Japanese are the best and I am number one company of Japan, you will have to trust on me. बोला अच्छा ऐसी बात, इतनी बड़ी बड़ी बातें। बोला इंजन एंड ट्रांसमिशन तो कॉमन है बट मेटल मिक्स अड़सठ परसेंट है। बोलो वैल्यू की जजमेंट प्लस हुई क्या? कस्टमर की जजमेंट ज्यादा होगी क्या? इस कंपनी को ज्यादा करके आकेगा क्या? इसकी अकाउंटिंग एनालिसिस करेगा तो उसको सत्रह लाख की जगह अठारह, उन्नीस, बीस, बाईस पे जाकर के इसको कैलकुलेट करेगा क्या? यस सर, क्या बात, बीस परसेंट ज्यादा। चेत चिराग एकदम कैलकुलेटर लेके बैठा है, very good, this is an attitude, that's great. अभी सर वो दो साल की मेंटेनेंस दे रहे थे, मेंटेनेंस की गारंटी दे रहे थे। सर ये कहता three plus four years extended warranty दूंगा। अब देखो भाई स्कोर कर दिया ना यहाँ पे। अब लगे हुए थे टुक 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 टुक, सिंगल सिंगल सिंगल, पांड्या आया, दे छक्के पे छक्का, दे छक्के पे छक्का है। अब यहां से शुरू हो गया, इंजन वही है, छक्का हम मार रहे हैं, बात खत्म। तुम प्रेशर में खेलते रहो, टुक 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 टुक, ठीक है। अब भाई देखो इसने यहाँ पे फिर स्कोर किया, इसने कहा एट इयर्स की हम बैटरी वारंटी देंगे, हम दोनों कॉमन देते हैं, यहाँ कोई बात नहीं, बराबर बराबर, हम्म टाई हो गया मैच। इसने बोला ई एम सिक्सटी, बोला भाई <laughs> वो भाई के पास ऐसा कुछ भी नहीं है, ई एम सिक्सटी जैसा कुछ भी नहीं है मारुति के पास। बोला यहाँ फिर स्कोर किया हमने। ब्रांड प्रेजेंस हमारी अच्छी है, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पे हम काम करते हैं, मतलब वर्थ के मामले में वैल्यू की judgement, feature, quality, durability, availability, technology, services, after sale services, advertisement, marketing and branding के मामले में टोयोटा ने कहा हम बाप है, बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है, तो बेटा ऐसा है हमारे पास कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। बोलो यस और नो। इतने सारे एडवांटेज है हमारे पास। टोयोटा ने सेम गाड़ी के ऊपर मारुति के ऊपर एडवांटेज कैसे स्कोर कर दिया? और देखो स्ट्रेटजी के टीचर ने क्यों ये बुक किया, इसीलिए किया। ये सब चीज है, ये देखो केस स्टडी है, ये स्टडी बनाई मैंने। मैं गाड़ी खरीदने जा रहा था, देखो हम लोग कोई काम करते हैं ना, उसका पेपर वर्क भी साथ में करते हैं, हमें स्ट्रेटजी पढ़ानी होती है। हमने कहा यार हम गाड़ी खरीदने वाले ऐसा करते हैं, इस पर केस भी बना लेते हैं बच्चों के लिए। ऐसी सोच तुम्हें भी डेवलप करनी है। एक पन दो काज, सांप मरे लाठी भी ना टूटे। समझ में आ गई बात? एफिशिएंसी बोलते हैं इसको, multi out of the box thinking बोलते हैं, मल्टीटास्किंग बोलते हैं, इसी को बोलते हैं। आगे देखो, अब देखो आ जाओ, आप कैलकुलेशन पे आ जाओ। मतलब जो भी था थ्योरेटिकल कुछ भी नहीं था, इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे आ जाओ। अब भाई हाई राइडर वाले भैया ने कहा मित्रों हमने गाड़ी बनाई, अब भाई ऐसा है हमने ज़्यादा वैल्यू की गाड़ी बनाई, ज़्यादा फीचर वाली गाड़ी, ज़्यादा बेहतर टेक्नोलॉजी वाली गाड़ी बनाई, लेकिन हमारे मारुति वाले भैया आठ नौ लाख में बना रहे थे, उनकी कॉस्ट उनकी कॉस्ट नाइन लाख थी, हमारी आठ लाख है। बोला लोगों ने भाई ये कमाल कैसे किया?
बोला ये कमाल इसलिए किया क्योंकि हम टोयोटा है, हमारा लर्निंग कर्व एक्सपीरियंस कर्व बड़ा है, हमारा इकोनॉमी ऑफ स्केल बड़ा है, ध्यान से सुनना कॉस्ट पे, हमारा कॉस्ट कंट्रोल बेहतर है, हम जे I T follow करते हैं, समझ में आ रही है क्या, हम टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के प्रिंसिपल पे काम करते हैं, हमारे यहाँ सिक्स सिग्मा है, हमारे यहाँ एरर एंड डिफेक्ट्स पे काम करने के प्रोसेसेस बेहतर है, हम इंप्रूव्ड बिजनेस प्रोसेसेस पे काम करते हैं, इसीलिए उसी काम को जो दुनिया नौ लाख की बनाती है हम आठ लाख की बना सकते हैं, इसीलिए तो हम टोयोटा है। तो कॉस्ट का कम होना, ध्यान से सुनना, minimising the cost is an advantage और नॉट। तुम cost accounting, strategic cost management क्यों पढ़ते हो मित्रों? हाँ, इससे प्रॉफिटेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी। Piyush thank you so much, that's cool. Cost का minimising the cost, Michael Porter, Michael Porter का वैल्यू चेन एनालिसिस क्या कहता है? Minimising the cost and maximising the value, यही तो कहता है। क्योंकि ये करने से तुम्हारी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है और प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है तो विन विन सिचुएशन होती है। ध्यान से सुनो, अब क्या हुआ सर, कॉस्ट को घटाया, ये अपने आप में एडवांटेज है, इसी के लिए तो सर हम पूरी कॉस्टिंग की टेक्निक लगाते हैं। Well and good. अच्छा सर, आठ लाख में जो गाड़ी बनाई, अभी आपने देखा ना हमारे फीचर्स इतने सारे लिस्ट किए, सर कस्टमर कहता है अरे नहीं यार ये सत्रह लाख वाली गाड़ी नहीं है, चाहे टेक्नोलॉजी सेम हो, इसकी तो मैं वैल्यू ना, इसकी जजमेंट तो मैं अठारह लाख पे करूंगा। तो बेटा ऐसा है, जब कस्टमर अठारह लाख पे इसकी जजमेंट करेगा और अब कॉम्पीट करने के लिए मैं भी चौदह पे ही बेचूंगा, क्यों मौका दूं मैं विटारा को? मार्केट तो भाई price are set by the market forces, इस पे तो अपना कुछ नहीं है, अपन तो कॉम्पीट करने जा रहे हैं। हम काम कहां कर सकते थे? हम दो जगह पे वर्क कर सकते थे मित्रों, ध्यान से सुनिएगा। एक तो कॉस्ट पे काम करते थे, minimising the cost and maximising the value, maximising the value. यहां पे काम करना तो हमारे सिस्टम के बस का है ना, यहां तो हमारे कंट्रोल में है ना, यहां तो हमारी स्ट्रैटेजी लगेगी ना, बोलिए यस और नो। तो इस कंपनी ने क्या किया, अपनी स्ट्रैटेजी लगाई, कॉस्ट को मिनिमाइज किया, वैल्यू को मैक्सिमाइज किया और विटारा के ऊपर स्कोर कर दिया। क्या क्या ये इसका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है क्या? सी ए है क्या? क्या इसका अपने राइवल के अगेंस्ट में एडवांटेज है क्या? इसी को तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज बोलते हैं, इसी को तो बोलते हैं, बट ऐसे कैलकुलेट होती है। अच्छा जी, जब ऐसा किया तो सर इसकी प्रॉफिटेबिलिटी बैंड भी बड़ी होगी। अब प्रॉफिटेबिलिटी कितने की हो गई sir? Eighteen minus eight is equal to ten lakhs. इस टेन लाख में बोला जा सिमरन जीले अपनी जिंदगी, तेरे को चार लाख देता हूं। विटारा कितने का दिया? विटारा ने मार्जिन कितने का दिया? विटारा ने मार्जिन कितने का दिया? तीन लाख का। टोयोटा ने कितने का मार्जिन दिया? मुझे एज ए कस्टमर पैसे का ना जाना तो आना ही होता है, चार लाख मित्रों। तो मैं चार लाख वाले को लूंगा कि तीन लाख वाले को लूंगा? मैं चार लाख वाले की तरफ जाऊंगा। बताओ इस कंपनी का मार्केट शेयर मार्केट पोजीशन में बढ़ा दूंगा कि नहीं बढ़ा दूंगा? यस सर, आप इसको भर भर के पैसे दे के आओ और आपके जैसे हजारों लोग इसको भर भर के पैसे दे के आएंगे, ठीक है, क्योंकि इस कंपनी ने ज्यादा वैल्यू क्रिएट करी और ज्यादा बड़ा कस्टमर मार्जिन दिया, कस्टमर खुश, तो कंपनी खुश। आप ध्यान से सुनना, ये भी हो गया। और देखो एक और चीज, यहां भी एडवांटेज है, यहां भी एडवांटेज है, एडवांटेज ही एडवांटेज स्कोर कर रहा है। देख लो भाई टोयोटा का Hyryder, this is the art, this is strategy, this is how we do this, this is not that we just imagine and it happens, this is how we do this. Okay, अब देखो यहाँ पे इसको पांच लाख का प्रॉफिट हुआ। पिछली वाली कंपनी को कितना प्रॉफिट था? विटारा को एक हाई राइडर, एक विटारा ग्रैंड विटारा बेचने पे कितने का प्रॉफिट हो रहा था? फाइव लाख का। इसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है? सिक्स लाख का, प्लस वन लाख ज्यादा है ना, ये भी एडवांटेज है ना। बोलो भाई टोयोटा कैश रिच कंपनी होगी ना, इस पैसे को कहीं और इन्वेस्ट करेगी ना। एक लाख रुपया एक गाड़ी पे ज्यादा कमा रहा है, दाम में हो कम और काम में हो दम, इसी प्रिंसिपल पे यही है स्ट्रैटेजी। तो अभी क्या मिला अल्टीमेटली, क्या है, मैं कह सकता था ना कि Hyryder has an advantage over Grand Vitara. While competing in the market, if one company gets an edge over the rival, that is called competitive advantage. That is called competitive advantage. And strategy क्या कहती है? Strategy यही कहती है, achieve competitive advantage. But how? Is there any possibility? क्या बिना वैल्यू क्रिएट किए हुए आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेज गेन कर सकते हो? बोलो। जितनी ज्यादा वैल्यू करोगे क्रिएट, जितना more value we create, the more competitive advantage we gain. The more cost we reduce and control, the more competitive advantage we gain. This is what strategy is. Broadly, broadly. अब देखो इसका समरी दे देता हूं, ये दोनों कंपनियों का कंपैरिजन कर लो, जो भी अब तक पढ़ा उसका समरी दे देता हूं आपको। समरी देखो ध्यान से, बाईस मॉडल बाईस model, multiple feature multiple feature, कोई बात नहीं। Dimension four three four five four three six five, सीधी सी बात है, यहाँ पे एडवांटेज। सस्पेंशन चलो भाई ठीक है, मान लेते हैं टोयोटा का बेहतर ही होगा, खराब नहीं होगा। Metal forty eight percent sixty eight percent advantage. Sir two years extended warranty forty and four years तक एटी थाउजेंड तक का वारंटी। यहाँ sir three year extended warranty एक लाख प्लस सात ईयर तक का दो लाख बीस हजार पे एडवांटेज। कस्टमर इधर भागेगा उधर नहीं जाएगा, यहाँ पे उसको गेन ही गेन है। उसके बाद eight years battery warranty, eight years, यहाँ बैटरी की वारंटी अभी तक अप्लीकेबल नहीं है, कुछ भी क्लियरिफाई नहीं किया है मारुति ने, ठीक है। नहीं मैंने उल्टा लिख दिया क्या? मैंने उल्टा लिख दिया। एट इयर्स बैटरी वारंटी है, यहां भी एट इयर्स बैटरी वारंटी है, ये ठीक है, यहां पे कोई इशू नहीं है। ई एम सिक्सटी यहां पे अवेलेबल नहीं है, यहां पे अवेलेबल है, यहां भी एडवांटेज। रोड साइड असिस्टेंट तीन साल तक अवेलेबल है, यहां पे कोई ऐसा मारुति में कुछ भी ऐसा नहीं है। और साथ ही साथ brand presence and T Q M, ये सब मिला करके Hyryder has an edge over the rival company called Vitara.